Good morning friends, welcome back to your channel MyCute Homegarden. तो आज हम आयुर्वेद के बहुत ही लाभदायक औषधीय पौधे giloy, या जिसे हम अमृता के नाम से भी जानते हैं, को कटिंग से grow करना सिखाने वाले हैं। तो इसको कटिंग से grow करने के दो मेथड मैं आपके साथ जो है वो शेयर करने वाला हूँ। एक को हम सोइल के अंदर डालेंगे और एक को बिना सोइल के भी हम grow कर देंगे। तो दोनों का रिजल्ट ही मैं आपके साथ जो है वो शेयर करूँगा, अपडेट भी आपके साथ मैं ज़रूर शेयर करूंगा और अपनी हर वीडियो में मैं रिजल्ट और अपडेट आपके साथ हमेशा शेयर करता रहता हूं, तो इसमें भी यही करने वाला हूं। तो वीडियो में अंत तक हमारे साथ बने रहिए। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें। तो ये आप देख सकते हैं कि giloy की जो कटिंग है वो मैंने ले ली है। giloy की कटिंग आपको आसानी से कहीं पर भी मिल जाएगी। ये एक ऐसा औषधीय पौधा है जो बिना किसी मेहनत के, बिना किसी न्यूट्रिशन सोइल के, किसी भी वेदर के अंदर, किसी भी सोइल के अंदर बहुत ही आसानी से उग जाता है। तो आपके आसपास giloy की कटिंग आपको मिल जाएगी। जब आपको कटिंग मिल जाए तो आप कटिंग को तैयार कीजिए। कम से कम चार से छः इंच की जो छोटी-छोटी कटिंग है उसके अंदर आप इसको जो है वो तैयार कर लीजिए तो बहुत बेहतर रहता है। चार से छः इंच की कटिंग भी लग जाती है और एक बार लगने के बाद ये हमेशा आपके गार्डन में रहती है। और आपको बता दूं कि जब भी किसी को फीवर होता है तो उसका काढ़ा बनाकर पिया जाता है और फीवर का एक रामबाण औषधि जो है इसको कह सकते हैं। डेंगू के इलाज में भी इसको काफ़ी लाभदायक माना गया है। तो सभी कटिंग जो है वो मैं तैयार करने वाला हूँ। चार से छः इंच की कटिंग जो है वो मैं तैयार कर रहा हूँ। तो ये देखिए मैंने काफ़ी कटिंग जो है वो तैयार कर ली है और अब मैं इनको जो है वो grow करने वाला हूँ। ये देखिए कटिंग का साइज मैंने आपको बता दिया चार से छः इंच है। और कटिंग जब आप ले तो ध्यान रखें कि ब्राउन कटिंग ले, ग्रीन कलर की जो कटिंग है वो ना ले। देखिए ये पॉली बैग है, इसके अंदर ही मैं अपनी कटिंग को जो है वो तैयार कर रहा हूँ। आप चाहें तो सीधा गमले में इसको लगा सकते हैं, वहाँ पर भी आसानी से grow हो जाएगी। पर फिलहाल मेरे पास गमले अवेलेबल नहीं है तो मैं इसके अंदर ये grow कर रहा हूँ। तो हमेशा याद रखिए कि जब भी आप इस कटिंग को grow करें तो एक नोड एरिया जो है वो सोइल के अंदर डाल दें। किसी भी तरह की सोइल ले लीजिए, कोई खास कंपाउंड नहीं है सोइल का, हर सोइल के अंदर ये उगती है, गार्डन सोइल, सैंड, कुछ भी। ये देखिए पार्सल शेड में रख दीजिए। गर्मी बहुत ज़्यादा है तो न्यू लीव्स जो आएंगी तो वो जल ना जाए, इस चीज़ का ध्यान रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो ये मेरा फर्स्ट मेथड है। और सोइल के अंदर जो है वो मॉइस्चर बना के रखिए, ज़्यादा ओवर वाटरिंग करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इसकी जो स्टेम है वो कैसे भी किसी भी कंडीशन के अंदर grow हो जाती है। विंटर को छोड़कर आप इसकी कटिंग जो है वो किसी भी महीने के अंदर लगा सकते हैं। एक नोड एरिया सोइल के अंदर डाल दीजिए। उसके बाद नेक्स्ट वाला मेथड आपको दिखाता हूँ। ये देखिए इसमें मैंने क्या किया है, मैंने कटिंग को जो है वो सोइल के अंदर नहीं डाला है, देख रहे हैं आप, कटिंग को सोइल के अंदर मैंने नहीं डाला है, मैंने सिर्फ कटिंग को जो है मिट्टी के ऊपर गमले में रख दिया है। और आपको बता दूं, सिर्फ रखने मात्र से ही ये जो कटिंग है वो ग्रो हो जाती है। और देखिए मैंने तो गमले पे रख दिया, अगर आप इसकी कटिंग को नॉर्मल अपने रूम के अंदर भी रख देंगे ना और 10 से 15 दिन के लिए छोड़ देंगे तो वहाँ पर भी नया जो जर्मिनेशन है, न्यू स्प्राउटिंग जो है वो इसके ऊपर शुरू हो जाती है, रूटिंग आनी भी इसके ऊपर शुरू हो जाती है। ये देखिए, तो यहाँ पर मैंने जस्ट इसको रख दिया है, तो इसका रिजल्ट भी मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगा, वीडियो में आपको अंत तक बने रहना है। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं within a ten days, seven to ten days के अंदर जो आपकी giloy है वो मैं कहूँगा कि जर्मिनेट होनी शुरू हो जाती है। उसके अंदर कुछ न्यू लीव्स जो हैं आपको बहुत ही क्लियरली नज़र आएंगे। ये देखिए, जो मैंने कटिंग उगाई थी उनमें सभी में जो है जर्मिनेशन हुआ, कुछ में जो लीफ है वो आपको बहुत ही क्लियरली नज़र आ रहे होंगे, कुछ में बहुत छोटे छोटे नज़र आ रहे होंगे। देखिए इस वाली में बहुत छोटे नज़र आ रहे हैं, बाकी सब में दूर से विजिबल है कि हाँ जो लीफ है वो आ चुके हैं। ये देखिए, तो मैंने जैसा कि आपको बताया था कटिंग बहुत आसानी से जो है वो ग्रो हो जाती है, तो ये भी हमारी ग्रो हो गई है। लेकिन अभी इसको ट्रांसप्लांट नहीं करेंगे, क्यों? क्योंकि रूटिंग बनने में थोड़ा सा टाइम लगता है। लीफ पहले आती है, रूट बाद में आते हैं, रूट डेवलप होने में थोड़ा सा समय लगता है। तो मिलते हैं अपनी नेक्स्ट अपडेट के साथ। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि विद इन ए 25 डेज़, या मैं कह सकता हूँ कि विद इन ए मंथ, लगभग 25 से 30 दिन के अंदर जो हमने giloy की कटिंग लगाई थी पॉली बैग के अंदर, उनके अंदर बहुत अच्छी ग्रोथ जो है वो शुरू हो चुकी है। देखिए कितना लंबी ब्रांच जो है वो निकल के आई है, और जो दूसरी कटिंग है उनके अंदर भी आप आपको क्लियरली विजिबल जो है वो लीफ नज़र आ रहे होंगे, बड़े-बड़े लीफ नज़र आ रहे होंगे सभी कटिंग के अंदर। तो जो हमारी सभी कटिंग है वो पूरी तरह से सक्सेसफुल हो गई है और हेल्थी कटिंग जो है वो तैयार हमारी हो चुकी है। ये देखिए सभी, और ये देखिए एक में तो लंबी ब्रांच जो है वो कितनी है। तो अब इसको जो है हमें रिपोर्ट कर लेना चाहिए, पर रिपोर्ट करने से पहले गमले में रखी हुई कटिंग का अपडेट। तो ये आप देख सकते हैं कि जो मैंने गमले में कुछ कटिंग रख दी थी, सिर्फ समझ रहे हो, सिर्फ रख दी थी मैंने कटिंग, सोइल के अंदर मैंने इनका नहीं डाला। तो देखिए यहाँ पर लीफ भी आ गया, रूट भी डेवलप हो गई है, हवा के अंदर ही रूट डेवलप हो जाती है इसकी। ये देखिए यहाँ पे देखिए ये पूरा जो है ना मैंने सिर्फ रखा हुआ है, इसको सोइल के अंदर नहीं डाला, हवा में रूट इसके अंदर जो है वो बिल्कुल आपको नज़र आ रही होगी, रूट जो है वो इसके अंदर जा चुकी है। देखिए ग्रीन वाली भी मैंने उगाने की कोशिश की थी, बट ग्रीन वाली जो है वो मेरी उगी नहीं है, तो सिर्फ ब्राउन वाली लिखी। और देखिए कितनी अच्छी जो है रूटिंग भी हो गई है 25 दिन के अंदर। और ये देख लीजिए तो अब इसको तो रिपोर्ट करने की ज़रूरत ही नहीं है, इस, इस वाले एरिया को जो है सोइल से कवर कर देंगे और नई तैयार हो जाएगी। तो ये तो बहुत बेस्ट हमारे साथ हो गया है। तो ये पॉली बैग वाली थी ना, अब इसको जो है हम रिपोर्ट कर लेते हैं, दूसरे गमले में जो है ट्रांसप्लांट कर लेते हैं। तो ट्रांसप्लांट करने के लिए आपको क्या करना है, रूट बॉल डिस्टर्ब ना हो उसके लिए क्या करना है, पॉलीथीन को पूरा ही रिमूव कर देना आपको। ये देखिए, देख रहे हैं आप, पॉलीथीन को आपको क्या करना है, पूरा रिमूव कर देना है। इससे क्या होता है, देखिए अगर आप मिट्टी निकालेंगे, निकालने की कोशिश करेंगे तो रूट बॉल डिस्टर्ब हो जाएगा। मैं चाहता ही नहीं कि रूट बॉल डिस्टर्ब हो। अगर रूट बॉल डिस्टर्ब हुआ तो प्लांट जो है वो डाई कर जाएगा, गर्मी का मौसम शौक लग सकता है। तो आप देख सकते हैं कि 25 से 30 दिन, मैं कहूँगा विद इन ए मंथ, रूट भी अच्छी खासी जो है वो इसके अंदर आपको डेवलप नज़र आ रही होंगी। ये देखिए अच्छा रूट डेवलपमेंट हुआ है एक महीने के अंदर। प्लांट पूरी तरह से वन मंथ में giloy का तैयार हो गया और जितनी गर्मी होगी उतना अच्छा ये रिस्पॉन्स करता है। आप इसकी स्टेम को जो है वो यूज़ कर पाएंगे। मिट्टी मैंने आपको बता दी, किसी भी तरह की मिट्टी, बेकार से बेकार, अच्छी से अच्छी मिट्टी सब में उग जाता है। मैं तो कहता हूँ कहीं आपके गमले में रख दीजिए, बस ग्रो होना शुरू हो जाएगा। कहीं पे भी रख दीजिए, अपने आप रूट डेवलप होंगे, दूसरे गमले से जो है न्यूट्रिशन अपने आप ले लेंगी। ये भी एक अच्छी चीज़ होती है। तो बस कुछ नहीं करना है, एज it is आपको इसको इसके अंदर रख देना है। ये देखिए लगा दिया, हो गई। एक वीक तक पार्सल शेड में रखिए, क्योंकि थोड़ा सा प्लांट जब आता है तो शॉक में आ जाता है। उसके बाद डायरेक्ट सनलाइट में लेके आइए, बहुत अच्छी ग्रोथ करेगा। फ्री में giloy तैयार हो गया, नर्सरी से खरीदने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बहुत सारे giloy के प्लांट आप फ्री में तैयार कर सकते हैं। तो उम्मीद करूंगा कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो इसे लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching my video. We will meet in next video.